आम के पेड़ में आदिवासी युवक की झूलते मिली लाश, परिजनों ने कहा की गई है हत्या। परिजनों ने नेशनल हाईवे सड़क को किया जाम। आप देख रहे हैं बुलेट रिपोर्टर, मध्य प्रदेश के rewa से बड़ी खबर आ रही है। रघुनाथगंज कस्बे के नेशनल हाईवे को किया गया जाम। बीच सड़क में रखी गई युवक की लाश। बताया जाता है कि आज सुबह लगभग सात बजे गांव के आदिवासी युवक की आम के पेड़ में फांसी के फंदे में झूलती हुई लाश देखी गई। इस घटना के बाद परिजनों ने युवक की हत्या किए जाने का आरोप लगाया है। पुलिस ने प्रथम दृष्टया मर्ग कायम किया है। युवक के परिजनों का कहना है कि हत्या की गई है। इस घटना को लेकर नेशनल हाईवे में चक्का जाम कर दिया गया है। बीच सड़क में युवक की लाश रखी गई है। इसके चलते लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति बन चुकी है। आसपास थानों की पुलिस मौके में पहुंची है। फिलहाल परिजनों के द्वारा हत्या किए जाने की बात कही जा रही है और चिन्हित आरोपी की गिरफ्तार किए जाने की मांग की जा रही है। रघुनाथगंज बाईपास में तकरीबन दो घंटे से ज्यादा समय से जाम लगा हुआ है। बुलेट रिपोर्टर के लिए ब्यूरो रिपोर्ट rewa.
नए वीडियोस एवं ताज़ी खबरें मिलती रहें, इसके लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।